नमस्कार दोस्वं आप शवी का बहुत बहुत भागत दे दोस्वं आप शवी को बता दें कि आज शाम के 5 बचकर 10 मिनिट के उपरांध आप शवी के जुनकाल में या आपके ये चार शपने शच होकर रहेंगे जे हां दोस्वं चाहे कुछ भी कर ले लेकिन यह अगटना हर हाल में होकर रहेगा जी हां दोस्तों आप शिबी की जानकारी के लिए बता दें कि ये चार शपने आपके हुए शपने हैं जिनके लिए आप इछले कैश मेशे मेहनत करते आ रहे थी जिनके लिए आप इतने दिनों शेश अंगर्ष करते आ रहे थी जिया दोस्तों और अब आपका वही शपने अश्मे शच होने वाले हैं तो दोस्तों आप शेबी को बता दें कि यह आँखों में खुशी के आँस हुआ जाएंगे जिया दोस्तों क्योंकि गुश्कबरी ही कोच ऐसी है जो की शुनकर ही आपकी पेरों तले जमिन खिशक जाएगे जिया दोस्तों आपने कभी शपने में नहीं शोचा था कि इतनी बड़ी गुश्कबरी आपको इतनी जल्दी मिल जाएगी जियां दोस्तों बश हम आप शिवी शे कहना चाहते हैं कि याश में कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होगा और कुछ कारे करने शेव बचने होगी इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को आप ध्यान से दिखिएगा वीडियो शुरू करने से पहले मातारानी के शभी स वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू किजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मातादी जरू लिखिएगा तो आई दोस्तों बात करते हैं जियां दोस्तों कुछ परकार की गरों की प्रस्तिती बनने वाली है जिनसे दोस्तों आप शिवी का पूरा जीवन ब वैतित करेंगे जिनमें घर पृषियों का माहूर रहेगा जियां दोस्तों आप कौशिवी को बता दें कि यह चार शपने आप शिवी के आखों में खोशी को आशूर देंगे ही शाधिशा दोस्तों आप इन आने वाली चार दिनों के शमय को कभी बीजियोंवे ब्हुला आने वाले हैं जी हां दोस्तों आप शिबी को बता दें कि आने वाले चार दिनों का शमय दोस्तों आप शिबी के जिन्दिगी के शबसे महत्पुन शमय होने वाले हैं जी दोस्तों आज के इस सकारशकरम में हम आप शिबी के जुनकाल की वो बड़े भाश्वानी करने वाले हैं कुछ इसे सचाइशають शिवी को रूब रूब करवाने वाल हैं जिन्ने जानकर दोस्तों आप शिवी के होस भी ऊड़एंगे गर दोस्तों जब आप यह बातों कुछ उनेंगे तो दोस्तों आप ज़रूर ही कहेंगे कि काश आपने यह बात elles वहा हमें पुर्षानिव और गुरू के सित्ती बहुत ही भागर्साली बनने वाली है जीए के आपके-श्बने वाले हैं indakरे करने के जिनगान रापके-धूर सतय लुवें रहें शाक्षात यश में मंगल याने की भगवान महावली हर्मान जीवी आपशीपी के जुनकाल में प्रशन नहीं रहने वाले ही जिया दोस्तों अगले चार दिनों तक दोस्तों जो भी व्यक्ति इस वीडियो में जो हमबात बताने वाले उन बातों को ध्यान में रखेगा दोस्तों उन शबी का ध्यान जीवन बिल्कुल ही शबल हो जाएगा और दोस्तों इस धर्ती में कोई भी इशा इंसान नहीं है जो उशे रोक पाएगा जे दोस्तों शबलता पाने शी काम्याबी पाने शी या फिर अपने जुनकाल में तरकी को पाने शी दोस्तों कोई भी कि द्वी माताल लक्षमी और देवों के देव महादेव आप शिव के जमगाल में आने वाले हैं जे दोस्तों इस वीडियो में हम आपको शंपुन ज्यानकारी देने वाले हैं कि अगले चार दिनों का शिव में आपके लिए आखिर केशे रहने वाले हैं कौन कौन से बातों का ध्यान आपको रखना होगा, कौन कौन से बड़ी खुश्गवरी आश में आपको मिलने वाली है, दोस्तों कौन कौन से चेतर आपके लिए भागी चाले होगे, कौन कौन से चेतरों में आपको कौन से बातों का ध्यान रखना बहुत यह दावश्य होग दोस्तों वीडियो को शुरू करने से बहले शर्फ प्रतम जो भी भगवान भोलीनात और धन की देव माता लक्षमी के सच्चे पिरभकते हैं। दोस्तों चैनल पर नए हैं सबसे पहले सच्चे मन से चैनल को शब्सक्राइब कर लें ताकि भगवान भोलीनात और माता लक्षमी का शुमशिरवाद आप शिभी को प्रापतो हो। जिया दोस्तों शाथी शाथ इस वीडियो को अपने प्यारे हांतों शीक प्यारा शलायकर जरूर किजेगा। अजर्य शाथ sitten को बता दें कि यश्मे गुरू और शनी की भी सतत्ती बहुती परबल है जेहं दोस्तों इश्डु प्रांती हम आप शिभी पदा दें कि आपके जुनकाल में जो योग बन रहे हैं. जो योग बन रहे हैं दोस्तों वह योग कडरुवती योग हैं और दोस्वों या शिवय के जुनकाल में अगले चार दिनों तक दोस्वों बहुती बड़ा शुव्यinta महीं यानकि दोस्वों कडरोपती ऐूग बन रहे हैं धोसरों आप शिवय के जुनकाल में बहुतसके बड़े लाब बिलने वाले हैं धरandus दोस्तों आप शिवी को बता दे की कौन-इक बातों का आपको ध्यान रफना होगा दोसों यह जन्मा आपके लिए बहुत यदा जरूवरी है और दोस्तों कौन-कौन दोशे कार्या आपके लिए फिर्विरेश में लाबकार योंगे शबी बातों के बारे में हम आपको विस्तार शेव बताने वाले पर आपके लिए अनिरे पर आपके लिए परबलны हैं यानि कि धनकी दिवी माता लक्षमी आपके जुनकाल में प्रेशन होने वाली है और शुक्षमर्दी आप शुवी के जुनकाल में सब कुछ आने वाली है यानि कि दोसों जो भी आर्थिक शमश्याए है वे आपके जुनकाल से दूर होने वाले हैं लाब के बहुत शारी मोके खुलने वाले हैं जे दोसों येश में शुकर के स्थिति आपके जुनकाल में अच्छी है तो दोसों माताल लक्षमे की शाक्षात के रिपाप शुवी को पराप्त होने वाली है जे दोसों और येश में आपके कुंडली में दोसों शिव नाम का भी शिवियों का निर्मान हुआ है जे दोसों हम आप शिव को बता दें कि आपके राशी के जितने भी जातक है दोसों वो बहुती बुद्धिमान होते हैं हिर्देशी बहुती शच्ची होते हैं शमाज में आपका बहुत ही अच्छा शौबाव है और इसे कारण दोस्तों समाज में आपको शमान भी प्राप्त होते हैं शबी लोग आपके शमान इशली करते हैं कि आपके अच्छे भाव होते हैं बस दोस्तों आप शिवी को बिता दें कि इन्हीं के कारण आप शिवी के जुनकाल में कई बार शिव का भी आशिरवात प्राप्त होते हैं। इस वीडियो को बश आप शुरुश ले करन तक ध्याशी देखियेगा। आप शिवी के जुनकाल में जो भी धन से जुड़ी शिमश्याएं हैं। जो भी पेशों की दिक्कत है। जो भी एशिय कारे हैं जो पिछले कई शिवी से पेशों की वज़े से रुख गए हैं। या पिर दोस्तों कई शारे से आपके काम रुके हुए मात्रे आपके पेशी के वज़े से तो दोस्तों आप शिवी को बदा दे कि आपके वेशारी काम अगले चार दिनों के अंदर बनने वाली हैं। जो पिछले कई शिवी परिशानियां पिछले कई शिवी से पेशों को लेकर आ रहा हैं। दोस्तों वेशारी परिशानियां अब खत्म होने वाली हैं। जो दोस्तों शादे शाद हम आप शिवी को बदा दें कि ये शिवी में आपके महनत का अफल इसलिए आप शिवी को मिलेगा। अपने आपके कार हैं। अपने शूबी के शुबी को इसे कार हैं। फिर पर रह्त कार बन गया है और आपको जिमत्कार शर को लगा है। लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को इनके फीशे का राश बताते हैं कि आप अपने जुनकाल में बहुत यह अच्छे कर्म करते हैं कि दोस्तों आप यह बात किशी को भी नहीं बताते हैं दोस्तों आप शिवी लोग इतने करमशील हैं कि दोस्तों किशी के दिल को भी आप स्ठेश पहुंचाना नहीं चाते हैं दोस्तों आप हमेशा याचीज शोचते हैं जो लोग हमारी शाथ आज बुरा कर रहे हैं उनके शाथ कल बुरा होगा कि आखिर इश्वर कब तक हमें चंकर देगा आखिर इश्वर कब तक हमें दुख देगा दोस्तों बहुत शार विजार आफशिवी के मन में चलते हैं लेकिन दोस्तों हम आफशिव को बिदा दें कि इशुवर हमेशा आप शीवी कि साथ है, कभी भी आपके भाग खराब लेंगे, कभी आपको ग्रों का शुब फल नहीं मिला है। आपने जो भी मेहनत किया है। दोस्तों उन शेवी का फल आपको एक ना एक दिन तो मिलना ही है। जो भी आप अपने जुनकाल में मेहनत करते हैं, जो भी परिश्रम करते हैं, दोसों उनका फल तो आपको मिलना एक ना एक दिन है, जो दोसों इशली तो तो कहते हैं कि दोसों भगवान की घर देर है, लेकिन अंधेर नहीं है, जो दोसों और अगले आने वाले चार दिनों का आप शिबी के जुनकाल में कुछ यही समय को लेकर आने वाले हैं। जब दोस्तों आपके कारियों में शुबलताओं की प्राप्त होगी और आपके दुश्मन देखते रह जाएंगे। जब दोस्तों शाक्षाद भगवान भूले नात का भी शुबलताओं आप शिबी के जुनकाल में शुबलताओं होने वाले हैं। जो भी आपकारिय कर रहे हैं उनमें पद्वनती होशकती हैं। हम आप शिबी को बितादने की यश में अगले सार दिनों के इंदर आप कोई भी इस तरी हो कोई भी प्रूशो दोस्तों किशी के भी शात धोखा करने की कोशिश बिल्कुल ही ना किजीगा। दोस्तों अगर आप करेंगे जो भी शाय आप शिबी के उनकाल में हैं जो भी आपकी कुण्डली में शिवनाम का शुब्योग हैं। कि जहाँ पर शुकर शुकर शणी और शिवनाम का शुब्योग निर्मान हो जाएं। दोस्तों सभी जो एक शात सन्योजन होता है दोस्तों इन ही से राजयोग का भी निर्मान होता है। जिया दोस्तों और आने वाली चार दिनों का शमय आप शबी के जुनकाल के रिए बहुत ज़्यादा भागेशाली शमय है या शमय खुद को शाबिद करने वाला शमय है या शमय खुद को एशा कोई दिखाने का शमय है कि दोस्तों सभी लोग जो लोग आपके नकामयाबी द दिखना चाते थे उनको अपना कामयाविवी का घंडा दिखाने का शमय है ज्य्या दोस्तों शमय guessing बहुती बलेवान है दोस्तों बशापक आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुती जदर आपने घंजव कोई कार देब बहुत कोई बी कारय आप वे फूजिल के नियुक जो भी आप कार्य करती हैं बिल्कुल ही उन्हें शच्चे मन से कीजिएगा किशी के कहने पर कोई भी कारें की शुरुवात भूल कर भी मत कीजिएगा इन्से आपको खानी हो शकती है अश्पलताएं आपके हाथ लग शकती है क्योंको दोस्तों एश्मे गरहों की इस्तती बह आपको इस बात का ध्यान रखना सबसे ज़्याद आवश्य होंगे की दोस्तों बहुष Rafi लोग होते हैं कि उनके जुनकाल में बहुष विश्वासी लोग होते हैं जिन पर विश्वास करते हैं और उनकी बातों पर चलते ही तो दोस्तों भूल आपको नहीं करना है शाद जिज़बे चेतर में जाने वाले हो आपको शवलताओं की प्राप्ति होगी। धन शंबंद की जो भी करिक्रियाएं हैं यश्मियाग की आगे बढ़ने वाले हैं। और दोस्तु शत्रू भी परवल होंगे। जब आपको शवलताओं मिलती है तब तब शत्रू आपके परवल होती हैं तब तक आपको कुछ ना कुछ नुक्षान होता है। इसलिए दोस्तु शब्षी भला यही है कि आप किशी के भी बात में ना लगें, किशी पर भी आँख मुंद कर भरोशान ना करें। दोस्तों शोच शमचकरी अगले चार दिनों के अंदर आपको कारी करने हैं। दोस्तों ऐसा अगर करेंगे तो दोस्तों आपके कुण्डली में जो भी अशुब गरह है, जो भी आपको नुक्षान प्रसाना चाहता है, वो भी शान्त होंगे। दोस्तों आपके कुण्डली में बहुत ये अच्छी योग का निर्मान है, जो दोस्तों ऐसमे शिव नाम का शुब योग है, तो दोस्तों इनशे साक्षात भगवान भोलेनात का शिरवायद आप शिवे के जुनकाल में हैं। दोस्तों अगले चार दिनों के अंदर आपक करना है, दोस्तों अपने घर में आपको अब शाफ शफाई का ध्यान रखना है, तो दोस्तों इशिवर आपको शंकित देने वाले हैं, आपके घर में आगमन करने वाले हैं, तो दोस्तों इशिवर में शाफ शफाई का आपको ध्यान रखना है, कोई भी जूठा आपको घ अलेत भावन है अपने अंदर भून कर भी नहीं लाने हैं 2押सों हम आ ख्र him को बता दें कि यह बाते हैं हमेशा ऐश३र को ही प्रशन आती है जो लोगे शिकारीयों को अपनाती है हमेशा प्रशन रहती है जे नलसू और डेवियों को जुबिष इसत्री होती है दोस्तों उन्हें हमेशा ही माताललक्षमी का वाश कहा जाता है दोस्तों प्राचिन ग्यान से ही अबात परिचलित है कि इस्तरियों में माताललक्षमी का वाश होता है इसलिए इस्तरियों आपको धनकी देवी माताललक्षमी को प्रशन न करना है तो दोस्वों कोई भी स्तरी हो चाहिए वो आपकी माँ हो बेहन हो बेटी हो या पिर दोस्वों समाज के कोई भी स्तरी हो उन्हें भूल कर भी अपशब्द नहीं बोलना है ना है उन्हें परिशान करने की कोई भी कहर करने है दोस्वों अगर आप इशा करेंगे तो धन की द दिवी माता लक्षमी कवाश आप शिवी के जिवनकाल पर रहने वाले हैं। जिवनकाल पर रहने वाले हैं। हमीशा इसे घरों से रुष्टो रहते हैं। शादिशा दोस्तों सर्सों के तेल अरपित करना शुब मना जाता है। लेकिन खराब और रुप्यों के आगया तेल का धान भूल कर भी नहीं करना चाहिए। जे दोस्तों और अगले चार दिनों के अंदर तो आपको भूल कर भी नहीं करना है। इसके उपरादी दोस्तों हम आप शुब कर दादें कि किसी भी भूके को ताजा भोजन का दान करना बहुत यदा पूर्ने की प्राप्ति होती है। जे दोस्तों इसलिए अगले चार दिनों के अंदर आप इर्शे करियाएं कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों भूल कर भी आप किसी को बासी भोजन का दान मत किजेगा। दोस्तों इनसे घर में हमेशा असुबता फिलती है और घर में जो भी देवी दिवता का वाश होता है। दोस्तों वो हमेशा के लिए हर जाते हैं। इसलिए दोस्तों इशा आप अगले चार दिनों में भूल कर भी मत किजेगा जे दोस्तों और बास्वी भोजन का दान आपको जीवन भर भी नहीं करना है लेकिन दोस्तों चार दिनों में हम आपको इश्री बताए हैं कि दोस्तों चार दिनों में जो गरों के स्थिती है वो बहुत ही परवल है जी दोसों इश्वा करना दोसों आपको बहुत ही मुश्किलों का शामना करवाता है दोसों हमेशा घर में विवाद होंगी और कोट का चेहरी के मामले पढ़ेंगे और धन की खर्चा बहुत ज़्यादा होंगी जी दोस इसलिए आप इनका खास ध्यान को बताए जिन से आपको करना है जिन से आपको अपने जनकाल में हमेशा शुक्स्यमिरदी और हमेशा खुश्यों की प्राप्ति दोसों और शाते शात भगवान भोलेनात भी आप शिप्रशन हो और घर में आई माता लक्ष्मी भी आप शिए बहुत ज्यादा परसंड हो जी दोसों इनके लिए आपको क्या करना है कि शुक्रवार की शाम को तुलसी के पोधे के शामने गाय के घी का दीपक जलाए और ओम श्रींग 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 मंत्र का आपको जाब करना है दोसों इस उपाई से आर्थी घानी कम होती है और धन में बिरिद्धी होती है शाती घर में आये माता लक्ष्मी भी बहुत जदा परशन होती है तो दोसों इस उपाई को आप जरूर कीजिएगा शाती मोती शंक में रखने शेभी धन श्यदेव भड़ता है और दोसों धनान कभी भी नहीं होती है अगर आपके घर में शंक है तो दोसों मोती का व्यश्टा करके उनमें जरूर ही रखिएगा इसको प्रांदी दोसों हम आप शिव को बदा दें कि अगले चार दिन में आप शापको एक उपाई करना है जिनसे दोसों आप शिव के जुनकाल में माठी को भी जरूर लगाए जिया दोसों एशा करने से दोस्तों आपके मन में आपके जो भी कीएगे पाप हैं उनका छह होगा शाधि दोस्तों एस व्यश्व विक्ति पर हमेशा धनकी दिव मांटाल लक्षमी का वास्तो होता ही है शाधिसा दोस्तों हमेशा उनके जुनक लक्षमी और वगवान शीव आप शिवी के घर में पदादने वाले हैं तो दोस्तों इस बात का आपको खास त्यान रखना है इश्ग प्रांदी दोस्तों हम आप शिव को बदादने की अगले चार दिनों के अंदर आपको कौन शाह महत्पुन भाई करना है जे दोस्तों जो भी माता लक्षमी और भगवान शीव हैं वो प्रेशन होंगे और दोस्तों आपके मन में आपके शरीड में घर में हमेशा ही शांति के अस्तापना होगी जो भी आपके अंदर रोग हैं जो भी इशे कर्ष्टे हैं गिली कलेशें अकाश्मिक दुर्गटना आप शिवी की मिलेंगी और भगवान शीव और माता लक्षमी जी के अश्रवाश्य आप शिवी की घर में नकार्तमक्ता हमेशा खत्म हो जाएंगी जो भी नकार्तमक उड़ जाये हैं वास्तों दोश हैं उन शबीशे मुक्ती मिलेगी दोस्तों अगले चार दिनों के अगर आप अगले छार दिनों के शमय में माता लक्षमी और भगवान शीव की मनशे पूजा करनी है जिन दोस्तों हम आप शिवे को बिलपत और दूद अवशी अरपित के जगा उनका भी शिवे के जिजगा और शाथ एगले est चार दिनों में मातालप लक्षमी के भी आपको पूजा करने है उन्हें लाल पुष्प अरपित करना है दोस्तों ध्यान रखेगा इश्कुप्रादी दोस्तों जूबी परशाद आप शिवाद आपने भी देजएगा दोस्तों गर के शवी परिवारों में उने बाढ़ना है दोस्टों इस बात का ध्हीन रखे खरीी आप घरेबों जरुऑ बन्नों और गौस्द्न हो उसको प्रांदि दोस्टों हम आक शिव को उदादैं कि ये अगले चार के अंदर आपको अपने जुनकाल में एक बहुती बड़ी और महत्पुन उपाय करना है दोस्तों अपने जुनकाल में आप कोई भी एश्य गलत किरियाई करेंगे तो आपके घर में माता लक्ष्मी और भगवान भुलनात प्रशन होगे और आपके घर में वाश करेंगी आपके माशिग शांती इसमें बढ़ने वाली है जिया दोस्तों शारिशा दोस्तों हम आप शुकुप विदादी कि अगले चार जिनों तक शुबह और शाम आपको अपने घर में कपूर जलाना चाहिए जिहां दोस्तों घर में किशी भी परकार की जो अकास में घटना है दुर घटना है दोस्वों वेश्य भी टल जाएंगी रात्री को शोने से पहले आपको कपुर जला कर ही शोना है जिए दोस्वों ये अगले चार दनों के लिए सबसे ज़दा लावकारे शाविदों की ये दोस्वों धनकी देवी माताल लक्ष्मी और भगवान भुलिनात के स्थिती यश्मी आपके कुंडली में अच्छे हैं जिनने दोस्वों आपको जानना है और इन्हें जरूर ही करना है इश्को प्रांदे दोस्वों हम आप शुक बता दे कि अगले चार दिनों तक तवे को शदेव ही घर में जब भी आप रोटी पगाते हैं तो उस तवे को हमेशा ही आप सिधा करके रखें कभी भी दोस्वों गैस पर खाली नहीं चोड़ें जी हैं दोस्वों कुछ लोगों की आदद होती है कि वे रोटी शेकने के बाद उन्हें खाली तवाही गैस पर छोड़ देते हैं कि अगले चार दों में आप इस बात का खाकें रखेंगएं। शबीग का वास अठेगा और भगवान भुलेणात और माताल लक्षमी आपसे बहुत यदा प्रश्ण होगी जी है दोस्तों इसके उपरांदे दोस्तों हम आपको एक महतकुन उपाय बताते हैं कि भगवान भुलेणात को आपको प्रिशन करना है भगवान भोले, दोस्वों एतने भोले हैं कि मात्रिक बिलपत्र शेही वो बहुत ही प्रशन हो जाते हैं, मनिता है कि जो भी शिवलिंग पर नेमित रूप शेही बिलपत्र चढ़ाता है, उसकी हर तरह की मनोकामनाएं भगवान भोले नात पूरी कर देते हैं, इसके अलाव भगवान शिव को शमी के भी पत्ते बहुत यह प्रशन होते हैं, इसलिए शावन के हर दिन शिवलिंग पर शमी के भी पत्ते चढ़ाना चाहिए, जिए दोस्वों भगवान शिव का दोस्वों दूदोर गंगा जलसे अभिशे करने से शभी व्यक्ति को शिवफलों की प् शादिशा दोस्वों हमाप शिव को दादे की धनकी दिवी माताल लक्षमी को प्रशन करने के लिए आपको शुकरवार की दिन माताल लक्षमी जी के मंदर में एक जटावाला, नार्यल, कमल फूल, शवा मिटर गुलाबी या फिर शफेद कफडा, चमेली का तेल, दही, श आप शिव को बता दिए कि जो भी पेशों सेस्वेशन करने के समयशत है, उन शबी के जटाव पिजन करने की जो भी मताल लक्षमी और भगवान भुर्यास चुटकाराज दिलाएंगे, तो दोस्वे फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शिवी का झाल झाल झाल